Hello everyone, this is Pawan Sharma and friends, फिर से इस वीडियो में एक चार्ट को एनालाइज करने जा रहे हैं। एनालिसिस के साथ साथ हमारा जो टारगेट रहेगा वो रहेगा इसमें एंट्री हमें कहाँ मिलनी चाहिए, स्टॉप लॉस हमारा कहाँ होगा और साथ में हमारा टारगेट क्या होना चाहिए। साइमल्टेनियसली रीजंस ऑफ कोर्स कि हमें इसमें एंट्री क्यों करनी चाहिए, ये सब चीज़ हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले स्टॉक का नाम, स्टॉक का नाम है AVT Nautral Products लिमिटेड और ये उसका चार्ट है। तो चार्ट के बेसिस पे हम टेक्निकली एनालाइज करेंगे, लेकिन जैसे मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि अगर आपको शॉर्ट टर्म भी लेना है तो एक बार स्टॉक को चेक कर लीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि रिसेंटली उसके पास में कोई मेजर प्रॉब्लम हो या कोई ऐसा न्यूज़ हो, उससे ये पता चल जाता है कि इस टाइम पे ये स्टॉक बाइंग के लिए रेडी है या नहीं है। तो अगर हम नीचे आते हैं तो स्टॉक में सिर्फ एक वीकनेस है, वो ये है कि रिसेंटली जो है प्रॉफिट मार्जिन कम हुआ है, otherwise there is no problem with that. Piotroski score बहुत अच्छा है, एसेंशियल्स बहुत अच्छे हैं, बियरिश है, लेकिन बियरिश होने की वजह से ही हमने इसको पिक किया क्योंकि इसने अपने सपोर्ट पे आके वापस से बाउंस बैक किया है, या आप उसको कह लीजिए कि जो रेसिस्टेंस था उसको ब्रेक करके सक्सेसफुल इसके ऊपर क्लोज किया है। That's why we have picked it. और एक और रीजन है, अगर आप नीचे देखेंगे तो इसके ये वाला स्टॉक अभी अपने वीकली जो 52 वीक लो से 82% हाई है, इसका मतलब कोई ज्यादा वीकनेस नहीं है, और अपने हाई से सिर्फ 19.37% डाउन है और आज भी उसने 1% पॉजिटिव में क्लोज किया है। तो सबसे पहले चेक करते हैं चार्ट को। चार्ट में इसने रिसेंटली ब्रेकआउट दिया था in the month of July. Breakout कैसे समझ में आएगा? ब्रेकआउट ऐसे समझ में आएगा कि आप इसको एक रेक्टेंगल में प्लॉट कर दीजिए। फ्रॉम 2020, uh, मिड अगस्त से लेके और almost for almost like 10 months तक उसने उस, uh, 9 मंथ 10 मंथ्स तक उसने इस रेंज में ट्रेड किया और फिर ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट करने के बाद में लगातार एक ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहा है। पहला सपोर्ट, दूसरा support, third support and once again it has taken one support. Plus इस सपोर्ट के साथ में हमारा एंट्री रेडी हो जाता है। एंट्री हमें मिलना चाहिए। यहां पे आप एक और चीज देखेंगे, वो ये है कि इसमें this will be the entry for us. यहां पे इमीडिएट में ये एंट्री हमारे लिए मिलेगी। पहला, अगर ये ब्रेक कर देता है तो ये दूसरा एंट्री हमारा रहेगा, लेकिन अगर ये ब्रेक हो जाता है तो ये स्टॉक इनवैलिड हो जाएगा। मतलब एंट्री या तो ये आपकी यहां होनी चाहिए, या फिर अगर ये ब्रेक करके नीचे आके यहां सपोर्ट लेता है तो एंट्री यहां होना चाहिए। अगर ये नीचे गिर जाएगा तो ये स्टॉक में एंट्री इनवैलिड हो जाएगी, फिर आप इसमें एंट्री नहीं लेंगे। तो ये चीज का ध्यान रखिएगा कि सिर्फ इसी जोन में आपके पास एंट्री अवेलेबल है, या फिर इस जो है upper trend line, upper horizontal line के ऊपर आपके लिए एंट्री अवेलेबल रहेगी। एंट्री ऊपर की तरफ हमारे पास निकल के आएगा, that will be somewhere close to सिक्स पॉइंट टू जीरो से लेके seventy six dot five zero. आपका स्टॉप लॉस रहेगा इसके नीचे, that will be somewhere close to 73 which is the stop loss. हमारा टारगेट होना चाहिए एटलीस्ट 85 का, ये हमारा टारगेट रहेगा इन एवीटी नेचुरल्स। लेकिन अगर वो नीचे आता है, नीचे गिरता है, तो अगली एंट्री हमारी, जिसको आप E2 बोल दीजिएगा, अगली एंट्री हमारी बनेगी 72 के अराउंड। 72 से लेके 73 के बीच में हमें नीचे की तरफ एंट्री मिलेगी 73, और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बनेगा 70 का। अगर आपको नीचे मिलती है तो अच्छी बात है। जिसने जैसे यहाँ पे देखिए आपने, अगर ये ऊपर जाके जैसे यहाँ पे आपको लगता है एंट्री होनी चाहिए तो आपको नीचे एंट्री मिल गई, फिर आपको लगता है कि आपका एंट्री मिस हो गई, एक बड़ी कैंडल के बाद में फिर से आपको देखिए एंट्री दोबारा मिल गई, तो it could be quite possible कि आपको एंट्री यहाँ ना मिल के एंट्री नीचे मिल जाए। दोनों एंट्री का ध्यान रखिएगा, टारगेट हमारा सेम रहेगा यहाँ से भी और यहाँ से भी, लेकिन इसने अपना रिसेंट रेसिस्टेंस ब्रेक किया है। ये रेसिस्टेंस मैंने आपके लिए बनाया था ना, ये रिसेंट रेसिस्टेंस ब्रेक किया है। इस ब्रेकआउट के बाद में एंट्री और अट्रैक्टिव हो जाती है अबाउट 76। अगर स्टॉक अपने इस लेवल को होल्ड नहीं कर पाया तो हमें दूसरी एंट्री नीचे की तरफ ध्यान रखना पड़ेगा, and that's how we will trade AVT Naturals.